सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube channel को और दबाइए इस बेल आइकन को ताकि आपको मिल सके हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले।
जय श्री राधे। मित्रों, vedic rishi YouTube चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। आप इसे सब्सक्राइब भी किए हैं, आप इसे देख भी रहे हैं और मुझे बहुत खुशी हो रही है आपके प्रश्नों का उत्तर देने में। और आपके जो प्रश्न आते हैं ज़्यादा से ज़्यादा हम उस प्रश्नों को विस्तार में चैनल के माध्यम से आपको बताने की चेष्टा कर रहे हैं। आज आपका एक प्रश्न है हमारे सामने कि ज्योतिष के अनुसार कौन सा ग्रह घर खरीदने के लिए अच्छा माना जाता है। आप जन्मपत्री में जब भी देखें तो चतुर्थ भाव जो होता है वह घर का होता है और द्वादश भाव शयन का होता है, बेड का होता है, सुख का होता है। तो घर कौन सा भाव, तो चतुर्थ भाव घर खरीदने का स्थान है, घर में रहने का स्थान है। तो इसमें मंगल जो है वह जमीन का कारक, भूमि का तत्व, भूमि का कारक है। शनि भी मकान दिलाता है। तो शनि ग्रह की अच्छी पोजीशन मकान के लिए कार्यरत रहती है। ध्यान दें, अगर मकान खूबसूरत और अच्छा है तो उसमें मुख्य कार्य शुक्र का है। लग्जरियस की जितनी भी चीजें हैं अगर आपके घर में अच्छी हैं तो निश्चित है कि शुक्र उस समय अच्छा प्रभावी है या शुक्र का प्रभाव अच्छा है। तो आपको जमीन लेना है तो मंगल, मकान लेना है तो शनि, और अच्छे घर की प्राप्ति करनी है तो आपका शुक्र। तो इस प्रकार से आप अपने ग्रहों को देख सकते हैं कि हमारी कौन सी दशा या अंतर्दशा चल रही है कि जिसमें हम मकान लें या अच्छे घर को प्राप्त करें। ध्यान दें कि शुक्र मकान का कारक तो शुक्र ही है, परंतु बिना शनि के मिलता नहीं, मंगल के बिना जमीन मिलती नहीं, तो मकान तो जमीन पे ही है। इसलिए सबसे महत्वपूर्ण है कि मंगल हो, शनि हो, इनका प्रभाव हो या मंगल का प्रभाव हो तो निश्चित ही व्यक्ति को घर की प्राप्ति होगी। उसमें उसको अपार्टमेंट्स लेना है, माने बिल्डिंग में घर लेना है, बंगले प्राप्त करना है या रो हाउसेस है, वो कैसा मकान प्राप्त करेगा यह भी आपके ग्रह इंगित करते हैं।
इन ग्रहों को समझने के लिए जब हम बोर्ड पे आपको समझाएंगे तब आपको समझ में आएगा कि कैसे कौन से योग बनते हैं जो बंगलों को दिलाते हैं, कौन से योग बनते हैं जबकि अपना घर होने के बावजूद भी मेरा नहीं रहता, वो दूसरे का हो जाता है। जब उसके ऊपर कोई पाप प्रभाव ज्यादा होता है चतुर्थ भाव पे, चतुर्थ भाव और चतुर्थ इस पर, और चतुर्थ का कारक यानी मकान का कारक, तो निश्चित है कि पाप प्रभाव ज्यादा होगा तो आप मकान आप खरीदेंगे और उसका आनंद कोई दूसरा ले लेगा। या आपने उसको भाड़े पर दिया लाभ लेने के लिए, पता चला कि आपको भाड़ा केवल मिल रहा है, कुछ दिन के बाद वो भी बंद हो गया और मकान दूसरे के कब्जे में चला गया। तो जब अगर कभी ऐसे ग्रह योग हों तो किसी अपने योग्य ज्योतिषी से मिल करके आप उनसे राय लेकर के उसका उपाय करें या भाड़े पर न देने की चेष्टा करें। तो मकान को आपको ऐसे प्राप्त होगा। सर आप कोई भी प्रश्न कर सकते हैं, ज़्यादा प्रश्न आने पर मैं उनका उत्तर एक साथ में देने की चेष्टा करता हूं और जो मांग होता है उसे भी पूरा करने की चेष्टा करूंगा। जय श्री राधे।